नमशकार दोस्तो ट्रेक्टर एंड तरुन के इस एपिसोड में आपका स्वागत है हमने पिछले एपिसोड में जाना है जुताई के बारे में और उसमें उप्योग में आने वाले उपकरणों के बारे में इस बार हम एक अलग उपकरण के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम है डिस्क प्लाव वैसे तो इसके नाम सही प्रतीत होता है कि इसमें डिस्क का उपियोग किया जाता है और ज़्यादा तर डिस्क प्लाव का उप्योग तब किया जाता है जब आपके खेत में पुरानी फसलों के आउशेश काफी रह गये हों तो आईए जानते हैं नमस्ते किसान भाईयो आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं डिस्क प्लाव के बारे में इसकी बनावट कैसी है खेत में इसकी क्या-क्या सेटिंग करनी पड़ती है और इसके फायदे क्या है जैसे कि आप देख सकते हैं कि डिस्क प्लाव की फ्रेम काफी मजबूत होती है और इसी मजबूत फ्रेम पर लगी होती है डिस्क यही disc मिट्टी को अच्छे तरीके से तोडती है और साथ साथ पलड भी देती है और इसी disc के कारण इसे कहा जाता है disc plow इन disc के पीच्छे लगा होता है एक guide wheel ये guide wheel disc plow को सीधी लाइन में चलाने में मदद करता है इस पर लगे हुए reversible arm और hydraulic cylinder की मदद से ड्राइवर आसानी से डिस्क की दिशा को बदल सकता है यानि reversible blow की तरह भी डिस्क प्लोव का इस्तमाल करके समय की बचद कर सकता है इं डिस्क और guide will पर लगा होता है scraper यह scraper इन पर चिप्किवी मिट्टी को आसानी से निकाल देता है आजिए आप जानते हैं डिस्क प्लव की डिस्क जमीन से खड़ी दिशा में सीधी न होकर थोड़ी तिर्ची होती है और इसी एंगल को डिस्क का टिल्ट एंगल कहा जाता है टिल्ट एंगल जितना कम होगा उतनी ज्यादा प्लव की गहरा ही मिलेगी और ज्यादा तर प्लव में टिल्ट एंगल के लिए इसे आप 48 डिग्री अगर मिट्टी कठोर है तो इसे आप 52 डिग्री पर सेट कर सकते हो तीसरी और सबसे जरूरी सेटिंग है गाइड वील की जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि गाइड वील प्लाव को सीधी दिशा में चलाने में मदद करता है अगर आपका ट्रेक्टर प्लाव चलाते समय एक साइड में खीच रहा है तो इस सेटिंग को करना बहुत जरूरी है आम तोर पर गाइड वील को डिस्क से आदा इंच नीचे रखा जाता है अगर मिट्टी नरम है तो इसे आप आदा इंच से थोड़ा सा कम अगर मिट्टी कठोर है तो इसे आप आदा इंच से थोड़ा सा जादा रख सकते हो इसी तरह आप गाइड वील की एंगल को भी सेट कर सकते हो नरम मिट्टी में इसे आप कम और कठोर मिट्टे में इस एंगल को आप जादा रख सकते हो अब जानते हैं डिस्क प्लव का इस्तमाल आप किस प्रकार के जमीन में कर सकते हैं और इसके फाइदे क्या है डिस्क प्लोव का इस्तमाल आप हर प्रकार के जमीन में कर सकते हैं लेकिन ऐसी जमीन जहाँ पर पत्थर या घास या पिछले फसल के आउसेज बहुत ज़्यादा मात्रा में है वहाँ पर डिस्क प्लोव बहुत अच्छे तरीके से काम करता है इसकी भारी और self sharpening age वाली डिस्क खूटियों को उखारती है, काटी है और मिटी में अच्छे तरीके से mix भी करती है प्लोव के लिए डिस्क प्लोव का इस्तमाल करने से मिटी अच्छे तरीके से बारिक होती है यानि मिट्टी के बड़े बड़े ढेले नहीं बनते और साथी साथ ये खेत को अच्छी तरके से लेवल भी करता है जिसके परिनाम स्वरूप, सेकंडरी टिलेज के दोरान रोट्री टिलर को दो बार चलाने के बज़ाए एक ही बार चलाने से खेत अच्छे तरके से तयार हो सकता है यानि आपके समय और डीजल की बचत भी होती है तो देखा दोस्तों कैसे डिस्पलाव की मदद से आप जुताई बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं तो मुझे यकीन है यह एपिसोड आपको बहुत पसंद आया होगा इसे तरह की जानकारी पाने के लिए देखते रहिए ट्रैक्टर एंड तरुन